Hello guys, this is Anjum here, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। मेरी दुआएं हमेशा ही आप सब लोगों के साथ हैं और रहेंगी। तो गाइस ये हैं आयज़ा और आज हमारे घर है माशाल्लाह बहुत रौनक, क्योंकि हमारी बेटी आई है बच्चों को लेकर के। तो आइए आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं।
क्योंकि गाइस आज है संडे का दिन और छुट्टी का दिन, तो नाश्ता भी थोड़ा देर से, और क्योंकि आ, सब लोग आए हुए हैं तो इसलिए तो जो है नाश्ते में थोड़ा और देर हो गई और सब बातचीत करते करते क्योंकि रात में लेटने में देर हो गई थी। तो अभी नाश्ता हम तैयार कर रहे हैं और इसी के साथ ही हम आपको एक ऐसी वीडियो के बारे में बताएंगे जो आपको मेरे ख्याल से पता ही होगी, लेकिन जिसको हमने देखा और उसके पिक्चर्स को देखा जिससे दिल अंदर तक हिल गया, और वो है सऊदी की एक इंसिडेंट। और उसमें है दो भाई हैं, एक muhammadbinmursal और एक उनके कज़न। और muhammadbinmursal का अपने कज़न के साथ झगड़ा होता है किसी बात को लेकर के, और उनके हाथों जो है वो कत्ल हो जाता है अपने कज़न का, या ये कर देते हैं यूँ कह सकते हैं आप। क्योंकि सऊदी में शरिया कानून लगता है और वहाँ पर चोरी के बदले हाथ काट दिए जाते हैं और जान का बदला जान होता है। तो इस तरह से ये करीब मुकदमा एक साल से भी कम वक्त में चला और ये फ़ैसला हुआ कि इन्होंने जान ली है तो इसके बदले में इनको मौत की सज़ा, इनकी गर्दन उड़ाई जाएगी और मौत की सज़ा दी जाएगी। और इसका एक ऑप्शन ये भी होता है कि अगर जिसका कत्ल हुआ है उसके घर वाले चाहें तो कातिल को माफ़ कर सकते हैं, अगर चाहें तो, लेकिन अगर नहीं चाहें तो कोई कुछ नहीं कर सकता उनका भी। आ, लेकिन यहाँ पर जो मुझे बहुत दिल को छू गया और जो मुझे दो तीन दिन से परेशान कर रही है जो चीज़, वो चीज़ ये थी कि कातिल के घर वालों ने कम से कम उनकी जो कबीले वाले हैं पाँच छः सौ लोगों ने अपनी पगड़ियाँ, अपने कपड़े, अपने अपने खंजर वगैरह, अपने टोपियाँ वगैरह सब कुछ जो है वो आ, उसके घर वालों के आगे रख दी कि ये जो है हमको माफ़ कर दे। बहुत माफ़ी मांगी, बहुत रोए, बहुत चिल्लाए, और उनका रोना चिल्लाना, उनका इस तरह से जो वीडियो था वो मुझे अंदर तक कहीं बहुत परेशान कर गया। क्योंकि अगर ये तो खैर उनका ही फ़ैसला है कि उन्होंने माफ़ नहीं किया, लेकिन अगर माफ़ कर देते तो अल्लाह इसका बदला देता है। माफ़ करने वाला जो है वो बहुत बड़ा हो जाता है। अगर वो चाहते तो माफ़ कर सकते थे, लेकिन ये पूरी तरह से उनका फ़ैसला है, उसमें मैं कुछ नहीं कह सकती क्योंकि ये शरिया कानून के ख़िलाफ़ होगा मेरा कुछ भी बोलना। लेकिन ये वीडियो मुझे अंदर तक हिला के रख गया और उनके घर वालों का रोना चिल्लाना और इस तरह से ये सब देख कर के बहुत दुख हुआ, मुझे बहुत दुख हुआ। और आखिरकार ये हुआ कि muhammadbinmursal को भी जो है वो मौत की सज़ा दे दी गई, उसकी गर्दन काट दी गई। वो तस्वीरें भी बहुत भयानक थीं और बहुत ही हिला देने वाली, और ये वीडियो बहुत दिल हिला देने वाली थी और बहुत ही सोशल मीडिया पर वायरल भी हुई। आ, लेकिन आ, जो है इसमें कोई कमेंट करना हमारे लिए तो ठीक नहीं होगा, छोटा मुँह बड़ी बात हो जाएगी। लेकिन मुझे बहुत तकलीफ़ हुई इस चीज़ को देख करके, क्योंकि माफ़ी जो है वो बहुत ज़्यादा अल्लाह की नज़र में बहुत बड़ी चीज़ है और उसका सिला अल्लाह यहाँ से लेकर के और ऊपर तक देता है अगर इंसान माफ़ कर दे तो। लेकिन उन लोगों ने माफ़ नहीं किया तो ये उनका हक़ था, अगर वो ना नहीं माफ़ किया तो उन्होंने हालाँकि सऊदी के बड़े बड़े लोगों ने और वकीलों ने सभी ने दरख्वास्त की उनसे माफ़ करने के लिए, लेकिन उन्होंने नहीं की तो ये उनका अपना फ़ैसला था, उस पर हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन ये वीडियो देख कर के बहुत तकलीफ़ हुई, बहुत दिल को दुख हुआ। लेकिन एक ये भी बात है कि जो कड़े कानून होते हैं वो क्राइम को काफ़ी हद तक रोकते हैं, इसीलिए सऊदी में बहुत ज़्यादा क्राइम नहीं होते हैं, क्राइम रेट कम है और क्योंकि फ़ैसला भी वहाँ पर जल्दी हो जाता है, इससे भी लोग डरते हैं थोड़ा। तो छोटी से छोटी चीज़ की सज़ा भी वहाँ पर उसी हिसाब से है, अगर आप चोरी करते हैं तो हाथ फ़ौरन काट दिए जाते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि जो कि क्राइम रेट को कम करती हैं और पीसफुल लाइफ जो है वो मेंटेन करने में जो है वो काम आती हैं। तो ये छोटी सी वीडियो जो है आज आपसे हमने शेयर की। इसी के साथ हम आपसे लेते हैं विदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें and thank you for watching my video.